हेलो एवरीवन, आप में से बहुत सारे लोगों ने इस बार UPSC 2024 का फॉर्म भरा होगा और आप सभी लोगों के मन में एक सवाल ज़रूर उठ रहा होगा कि इस बार क्या UPSC के द्वारा जो डेट अनाउंस किया गया है उस डेट को UPSC Exam कंडक्ट कराएगा कि नहीं कराएगा, क्योंकि अभी हाल ही में 16 मार्च को इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा लोकसभा चुनाव का डेट यहाँ पे घोषित किया गया है और उसी डेट के बीच में यहाँ पे UPSC का भी डेट जो है वो बेसिकली मर्ज कर रहा है। तो आप लोगों के मन में ये सवाल ज़रूर उठ रहा होगा कि UPSC के द्वारा जो डेट अनाउंस किया गया है उस डेट को UPSC के द्वारा Exam कंडक्ट किया जाना है कि नहीं किया जाना है, क्या Exam Postponed होगा और अगर Exam Postponed होगा तो फिर Exam जो होगा प्रीलिम्स का UPSC के द्वारा वो किस डेट को कंडक्ट कराया जाएगा। तो इन सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलने जा रहे हैं। मेरा नाम Vivek Kumar है, मैं आप सभी का PSC Journey channel पर स्वागत करता हूँ। आइए स्टार्ट करते हैं। तो अभी हाल ही में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा, जो कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर है राजीव कुमार जी के द्वारा अभी लोकसभा चुनाव को डेट को लेकर के घोषणा की गई है, जिसको लेकर के मैंने एक वीडियो भी रिलीज़ किया है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो इस वीडियो के अंत में आपको वो वीडियो का बेसिकली वो, वो वीडियो आपको दिख जाएगा, उस पर क्लिक करके आप उस वो वीडियो को पूरा डिटेल में देख सकते हैं लोकसभा चुनाव को लेकर के। तो लोकसभा का चुनाव जो है बेसिकली 19 अप्रैल से स्टार्ट होने जा रहा है, जो कि सेवन फेजेस में होगा, सात चरणों में होगा और इसका जो सातवां चरण जो होने जा रहा है वो एक जून को होगा। और रिजल्ट की अगर मैं बात करूँ, रिजल्ट जो घोषित किया जाएगा लोकसभा चुनाव का वो चार जून को आपका घोषित किया जाएगा। तो अब यहाँ पे बात ये आ रही है कि UPSC के द्वारा ऑलरेडी फरवरी में डेट अनाउंस कर दिया गया था 26 मई 2024 को Exam प्रीलिम्स का कंडक्ट कराने को लेकर के। अब इसी बीच आपका UPSC का Exam भी आ रहा है। तो अब UPSC के द्वारा एक नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी किया गया, ऑब्वियस सी बात है, जहाँ पे प्रीलिम्स Exam को लेकर के General Elections के वजह से इस Exam को यहाँ पे पोस्टपोन कर दिया जा रहा है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे ये जो Exam था जो कि 26 मई को होने जा रहा था, अब ये Exam यहाँ पे पोस्टपोन होकर के 16 जून को ये आपका होगा। तो आप देख सकते हैं लगभग अच्छा खासा 20 दिन का यहाँ पे आपका जो डेट है वो आगे बढ़ गया है प्रीलिम्स Exam को लेकर के। तो अच्छा खासा डेट आप यहाँ पे देख सकते हैं, अच्छा खासा आपके पास टाइम भी आपको मिल गया है। इस दौरान आप अच्छे खासे currentaffairs को रिवाइज कर सकते हैं, टेस्ट सीरीज लगा सकते हैं और एक तरह से अपने सिलेबस को और अच्छे से रिवीजन कर सकते हैं। तो ये पूरा डिटेल था, नोटिफिकेशन था इसका, जिसको लेकर के था। आप देख सकते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा यहाँ पे सात चरण में मतदान यहाँ पे होगा, जिसके सातों चरण के डेट आपके सामने आप यहाँ पे देख सकते हैं। उन्नीस अप्रैल पहला चरण, दूसरा चरण आपका छब्बीस अप्रैल, तीसरा चरण सात मई, चौथा चरण तेरह मई, पांचवा चरण बीस मई, छठा चरण पच्चीस मई और सातवां चरण एक जून। यहाँ पे आप देख सकते हैं। और यहाँ पे चार जून को यहाँ पे रिजल्ट घोषित होना है। ये पूरा का पूरा वीडियो मैंने ऑलरेडी बना चुका हूँ सोलह मई को लेकर के, अगर आपने नहीं देखा है लोकसभा चुनाव से रिलेटेड तो उस वीडियो को आप देख सकते हैं। तो ये पूरा डिटेल्ड डिस्कशन था। अब आपके पास बीस दिन का और अतिरिक्त समय है जहाँ पे आप और अच्छे से अपने रिवीजन को और मजबूत कर सकते हैं और अच्छे से रिवाइज कर सकते हैं, टेस्ट सीरीज लगा सकते हैं और एक तरह से अपने रिवीजन को और मजबूत कर सकते हैं।
तो इस तरह के और वीडियोस के लिए चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। डेली बेसिस का मेरा साहस का जो सीरीज़ है वो रोज़ सुबह आठ बजे आता है currentaffairs को लेकर के, तो उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। रात में आईएनए का सीरीज चलता है करंट अफेयर का, उसको भी आप कवर कर सकते हैं डेली अपडेट्स के लिए। तो ये पूरा आपका डेली बेसिस का नोटिफिकेशन था upsc को लेकर के। I hope ये नोटिफिकेशन आपके लिए यूजफुल होगा। वीडियो को अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।